नमस्कार, मैं हूं देवेंद्र, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी। कोरोना काल की महामारी और किसानों के मुद्दे के बीच 600 दिन हरियाणा सरकार ने, गठबंधन सरकार ने पूरे कर लिए हैं। अब ये 600 दिन किस तरीके से रहे, कितना चुनौतीपूर्ण माहौल रहा, क्या कुछ रहा, तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। हरियाणा विधानसभा के डिप्टी स्पीकर रणबीर गंगवा मेरे साथ हैं। सर, पहला सवाल, कैसे रहे 600 दिन?
देखिए, जो 600 दिन थे वास्तव में जैसे आपने कहा कि चुनौतीपूर्ण रहे और इस समय के अंदर विशेष रूप से पिछले एक सवा साल से जो कोरोना महामारी जो विश्वव्यापी है वो भी आई, उसकी दूसरी लहर भी आई और इसके साथ साथ किसान आंदोलन भी रहा। लेकिन इन सब के बावजूद हरियाणा प्रदेश ने आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व में निरंतर प्रयास किए कि लोगों की सेवा की जाए। और जहाँ जो कोरोना काल की जहाँ तक बात है, जहाँ माननीय प्रधानमंत्री जी ने देश, पूरे देश के अंदर शुरू के अंदर लॉकडाउन लगा करके जो लोगों को एक तरह से बचाने का काम किया, वहीं जब ये दूसरी लहर आई तो हरियाणा सरकार ने भी अपनी तरफ से पूरे व्यापक प्रबंध करके हमारे प्रशासन की ओर से, सरकार की ओर से, और मैं इसके लिए विशेष तौर से जहां प्रशासनिक अधिकारियों को और हमारे जो डॉक्टर साहिबान हैं उनको भी मैं बधाई देना चाहूँगा कि उनके निरंतर प्रयास से, एक अच्छे प्रबंधन से आदरणीय मनोहर लाल जी के नेतृत्व के अंदर इसको हमने काबू करने का जो है वो काम किया। और क्योंकि इस बार जब दूसरी लहर आई तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कत और परेशानियां बेड को लेकर के हुई, क्योंकि एक अनपेक्षित एकदम से इतनी संख्या के अंदर मरीज़ आए कोरोना के, तो उससे हमने हर कदम उठाने का काम किया। जहां कोविड के जो प्राइवेट हॉस्पिटल है उनको भी कोविड के हॉस्पिटलों के अंदर तब्दील करने का काम किया, वहीं अलग अलग जो नए अस्थायी हॉस्पिटल भी बनाए, चाहे वो हिसार के अंदर 500 बेड का हॉस्पिटल बनाया, चाहे वो पानीपत के अंदर 500 बेड का हॉस्पिटल बनाने का काम किया, चाहे गुड़गांव और फरीदाबाद के अंदर भी 100-100 बेड के हॉस्पिटल और अलग से बनाने का काम किया। और जो 500 बेड का हॉस्पिटल बना, हम कभी बाहर के देशों के अंदर तो सुनते थे कि 15-17 दिन के अंदर ही हॉस्पिटल बन कर के तैयार हो गया, लेकिन यहाँ भी हमने जो है इतनी स्पीड से माननीय मुख्यमंत्री के निर्देशानुसार उनको जो बना करके लोगों को सेवा के लिए उसको उपलब्ध कराने का काम किया, और जिससे आज पूरा कोविड की जो महामारी है वो पूरे नियंत्रण के अंदर है।
एक सर किसान आंदोलन जो है वो खासी मशक्क़त करनी पड़ी है सरकार को भी, काफ़ी चुनौतीपूर्ण रहा है, सात महीने से ज़्यादा हो गया। इन दिनों में अब आगे क्या कोई रास्ता निकलने की उम्मीद है, किसी तरीके का दिखता है?
देखिए, किसान आंदोलन की जहाँ तक बात है, किसान आंदोलन कोई नया रूप लेता जा रहा है। किसान आंदोलन जहाँ जो हमारे जो गांव के किसान हैं, जिनको भावनात्मक रूप से जो है किसान का नाम लेकर के जोड़ने का काम किया गया और वो जुड़े हुए भी हैं, लेकिन अब ये कहीं न कहीं विपक्ष के हाथों के अंदर और जो इसके अंदर जहाँ विपक्ष के हाथों के अंदर ये जाता जा रहा है, वहीं जो कुछ तथाकथित जो नेता है वो इसको कैप्चर करने के अंदर जो है वो लगे हुए हैं। तो इस तरीके का माहौल है, क्योंकि आज की हालात के अंदर, क्योंकि जिस तरीके से इस कोविड काल के अंदर भी जो घटनाएं हुई, मतलब उस कानून की जो कानून आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसका स्टे है, आज कोई लागू नहीं है, और बार-बार अपील करने के बाद भी कि भाई अभी सुप्रीम कोर्ट का इसके ऊपर स्टे भी है, सरकार बातचीत करने के लिए तैयार है, उसके बावजूद इस कोविड टाइम के अंदर भी प्रदर्शन करना और विशेष रूप से माननीय मुख्यमंत्री महोदय का जैसे हिसार के अंदर ही प्रोग्राम था, उस टाइम पर भी जहां बेड की मारामारी हो रही थी, कोरोना ज़्यादा फैल रहा था, उस समय के अंदर भी इस तरीके से लोगों के हजूम को इकट्ठा करना ये कहीं न कहीं गलत दिशा के अंदर जा रहा है। केवल विपक्ष के हाथों के अंदर ही ये जा रहा है। विपक्षी लोगों के पास और कोई किसी भी तरीके का सरकार के प्रति कहने के लिए कुछ था नहीं, इसके बहाने विपक्ष अपनी राजनीति करने का जो है वो काम कर रहा है। और हमने तो इस कोविड काल के अंदर भी विशेष तौर से विपक्ष से भी कहा था कि राजनीति के लिए और बहुत टाइम है, इस इस समय के अंदर राजनीति नहीं करनी चाहिए। लेकिन मैं कहूँगा कि एक अच्छी राजनीति इसका इस किसान आंदोलन के बहाने विपक्ष ने भी करने का जो है वो काम किया है। जहाँ तक जहाँ तक बात किसान की है, किसान की बात हमेशा से ही डे वन से ही सरकार सुनने को तैयार है। उन्होंने कहा भी है कि आप आइए पॉजिटिव सोच के साथ, आप बताएं इसके अंदर गलत क्या है और उसको हम दूर करने का काम करेंगे, तो उसके बाद भी कोई मतलब रह नहीं जाता।
एक पिछले दिनों आग से जल जाने से किसान की मौत हुई है, वहाँ पर कुछ लोगों पर आरोप भी लग रहे हैं इस मामले में, किस तरीके से देखते हैं?
निश्चित रूप से बहुत ही गंभीर बात है, गंभीर विषय ये है और ये तो क्योंकि जांच का विषय है, इसकी जांच होगी, जो भी जांच के अंदर दोषी पाया जाएगा उसको सज़ा मिलेगी।
विधानसभा की कमेटी मीटिंग फिर से शुरू हो गई है, क्या कोई नई कमेटी बनाई गई है और किस तरीके से अब काम सुचारू चल रहा है?
कमेटियां तो पहले ऑलरेडी बना दी गई थी और काम जो है अब क्योंकि कोविड जब पीक पे था तो हमारे विधानसभा के भी कई कर्मचारी अधिकारी इसकी चपेट में आ गए थे, इसलिए वो मीटिंग्स जो है बंद कर दी गई थी। अब सुचारू रूप से कमेटियां की जो है वो मीटिंग्स शुरू है।
वैसे तो छः महीने का वक्त होता है सेशन के बीच में, मानसून सत्र भी जिस तरीके से होता है, क्या कोई संभावना है अभी सत्र की?
जब भी आ, सरकार कहेगी हम उसको, आ, क्योंकि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का काम तो यहाँ पे उसको कंडक्ट करना होता है, तो वैसे छः महीने का टाइम होता है, अभी तो है टाइम, हम मेरे ख्याल से इसको अगस्त या सितंबर तक भी कर सकते हैं। आमतौर पर जुलाई या अगस्त के अंदर मानसून सत्र होता है, तो जैसे ही समय आएगा हम समय और परिस्थितियों के अनुरूप इसको करने का काम करेंगे। जिस तरीके से हमने पहले भी सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह रख करके किया था, अब समय के हिसाब से जैसे ही होगा उसी हिसाब से हम उसको व्यवस्था करने का काम करेंगे।
एक इस सरकार के 600 दिन हुए हैं, इस कार्यकाल में विधानसभा में कोई नए फैसले लिए गए हैं, कोई नई चीज़ जो अचीवमेंट आप मानते हैं, और एक पंजाब की तरफ से हिस्सा लिया जाना था, अभी आगे कैसे रहेगा?
ये जो छः सौ दिन सरकार के रहे हैं ये चुनौतीपूर्ण रहे और इसके साथ साथ जैसे आदरणीय हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी कहते हैं कि आपदा में भी अवसर की जो बात है, आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व के अंदर सुचारू रूप से कार्य करते हुए लगातार प्रयास किए गए, जिससे आज पूरा जो हरियाणा प्रदेश है वो नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार बड़े स्टेटों के अंदर नंबर वन पे आया है। तो ये एक अचीवमेंट है। और इसके साथ साथ जो कोरोना काल के अंदर भी जो बीपीएल के जो लोग हैं जिनके जो डेथ हुई है उनको दो दो लाख रुपए देने की बात हो, चाहे कोई जो बच्चे अनाथ हो गए हों उनको सहायता देने की बात हो, चाहे इस आपदा काल के अंदर जो है बीपीएल और जो गरीब लोग हैं उनको अनाज मुहैया कराने की बात हो, मतलब हर तरीके से उनको सुविधाएं दी गई। और वहीं जो बीपीएल के जो हमारे जो यहाँ के जो लोग हैं हरियाणा प्रदेश के, उनके जो फ्री इलाज करवाने का काम किया, यहाँ तक कि कोई प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर भी किसी ने इलाज करवाया तो उसका इलाज भी सरकार ने उठाने का काम जो है इस समय में करने का काम किया।
अब आगे पाँच जो पंजाब से हिस्सा लेना है विधानसभा में भी, उसके लिए जोर शोर से मांग उठेगी?
निश्चित रूप से पहले भी माननीय हमारे जो स्पीकर साहब हैं उन्होंने और हमने बैठ करके बातचीत की थी और पंजाब के गवर्नर से भी बात हुई थी और उसको अब बातचीत करके उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे और निश्चित रूप से हमारा हक जो है वो हमें मिलना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो रणबीर गंगवा डिप्टी स्पीकर हरियाणा विधानसभा मेरे साथ थे और उन्होंने 600 दिन सरकार के जो पूरे हुए हैं चुनौतीपूर्ण माहौल में, उसे लेकर मेरे साथ बात की। मैं हूं देवेंद्र, कैमरा के पीछे मेरे सहयोगी अमनदीप सिंह। नमस्कार।